Hello and welcome again my dear friends, you are watching Phata Phat class and this is Adil Rashid Don with you. तो इस वीडियो में हम आपका mock test लेने वाले हैं, BIOLOGY का है, 25 मार्क्स का है, बहुत इंपॉर्टेंट mock test रहने वाला है। तो दूसरी बात यह है कि हमने अब टाइम जो है आपका वो फिक्स कर दिया है, क्लास की टाइमिंग्स हमने फिक्स कर दी है, वो हमने सेट कर दी है। क्लास की टाइमिंग जो है वो ऑनलाइन बैच के लिए वो है 2 बजे आपका mock test होगा, ठीक है, पर डे 2 बजे आपका mock test होगा, उसमें से 20 से लेकर 25 क्वेश्चंस हम आपको mock test में देंगे। तो दूसरी बात, जो आपका नेक्स्ट लेक्चर फिर आएगा वो आएगा 9 बजे, ठीक है, यानी कि 9 पी एम पे वो आएगा, है ना, शाम के 9 बजे वो आएगा। तो उसमें आपका जिस तरह से हम डिटेल लेक्चर दे रहे हैं आपको in the form of MCQs with detailed explanation, तो वैसे वो सेम रहेगा। लेकिन अब दिन में सिर्फ 2 ही लेक्चर्स आएंगे। देख लीजिए, हम हमारा गर्ज था कि हम 4 लेक्चर आपको अपलोड करेंगे, उसमें से आपका मतलब अच्छे से कंप्लीट होगा। लेकिन हमें भी कहीं ना कहीं हमें भी ये लग रहा है कि आपका जो इंटरेस्ट है वो धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। तो इसलिए मैंने भी सोचा कि मतलब हम क्यों अपना टाइम वेस्ट करेंगे। आप में से भी बहुत सारे जो है फ्रेंड्स हैं, उन्होंने बोला कि सर कोई बात नहीं, 2 लेक्चर्स ही दो, तो आप अपना जो टाइम है उसका भी आप ख्याल रखिए, ठीक है, अपनी स्टडीज़ का भी। तो आप 2 लेक्चर्स आएंगे, ठीक है ना। चलिए, तो स्कोर नोट करना, लास्ट में हमें बताना कितने किए आपने। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 देख लीजिए, which of the following is known as master gland. शाबाश, ऑप्शन देख लीजिए, पैराथायराइड, पिट्यूटरी, थाइमस, सिलिवरी। तो क्वेश्चन नंबर 1 का जो सही जवाब है वो है पार्ट बी, पिट्यूटरी ग्लैंड। शाबाश, पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ पे होता है, कहाँ पे होता है? It's located on the base of brain. कहाँ पे होता है? ये ब्रेन में होता है, on the base of brain. Brain में एक डिप्रेशन होता है, उसका नाम क्या है पता है आपको? सिल्ला ट्यूनिका, है ना, सिल्ला ट्यूनिका में होता है। कौन? सिल्ला ट्यूनिका एक डिप्रेशन है, कहाँ पे? हमारे ब्रेन में, वहीं पे होता है पिट्यूटरी ग्लैंड। इसका साइज कितना होता है पता है आपको? पी साइज्ड ऑर्गन है ये, पी साइज्ड ग्लैंड है ये। मतलब वो जो होता है ना पी, पी का जो एक सीड होता है ना, उसी तरीके से इसका भी साइज होता है, सेम वैसा ही साइज इसका भी होता है, 1 ग्राम इसका वेट होता है। तो क्वेश्चन नंबर 2 देख लीजिए, which of the following is not an endocrine gland. इनमें से एंडोक्राइन ग्लैंड कौन सा नहीं है? शाबाश, यानी कि 3 जो ऑप्शंस में है वो तीनों के 3 एंडोक्राइन ग्लैंड है, एक इनमें से एक्सोक्राइन है। शाबाश, बताइए, पिट्यूटरी, थायराइड, पैराथायराइड या सलिवरी ग्लैंड। तो क्वेश्चन नंबर 2 का जो सही जवाब है वो है आपका पार्ट डी, सलिवरी ग्लैंड। क्यों? क्योंकि सलिवरी ग्लैंड जो है ये एक एक्सोक्राइन ग्लैंड है, है ना, ये एक एक्सोक्राइन ग्लैंड है। तो ये पिट्यूटरी, थायराइड, पैराथायराइड ये क्या, ये एंडोक्राइन ग्लैंड्स है। एंडोक्राइन ग्लैंड का मतलब क्या होता है? यानी कि डक्टलेस ग्लैंड्स है ना, जिनमें डक्टस नहीं होते हैं। डक्टलेस ग्लैंड्स हम किसको बोलते हैं? एंडोक्राइन ग्लैंड को। तो सलिवरी एक एक्सोक्राइन है, यानी कि ये डक्ट वाला ग्लैंड है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट, तो और एक पॉइंट मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा, कुछ एक्सोक्राइन ग्लैंड्स के एग्जांपल्स मैं आपको दूंगा। स्वेट, स्वेट ग्लैंड जो है, म्यूकस ग्लैंड जो है और डाइजेस्टिव ग्लैंड जो है वो क्या है, वो एक्सोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं, और सलिवरी ग्लैंड भी एक एक्सोक्राइन ग्लैंड है। तो क्वेश्चन नंबर 3 देख लीजिए, Which hormone is not secreted by pituitary gland? TSH, FSH, LH, calcitonin. Which hormone is not secreted by pituitary gland? शाबाश बताइए। तो क्वेश्चन नंबर तीन का जो सही जवाब है वो है पार्ट डी, कैल्सिटोनिन। तो कैल्सिटोनिन को कौन सिक्रेट करता है, देख लीजिए। टीएसएच जो है ना thyroid stimulating hormone, FSH that is follicle stimulating hormone, LH that is luteinizing hormone, ये तीनों के तीन जो है ना इनको पिट्यूटरी ग्लैंड सिक्रेट करता है। कैल्सिटोनिन को कौन सिक्रेट करता है, इसको पैराथायराइड ग्लैंड। पैराथायराइड ग्लैंड आपने नाम सुना होगा, पढ़ाया है मैंने आपको ये डिटेल में। पैराथायराइड ग्लैंड किसको सिक्रेट करता है, कैल्सिटोनिन को सिक्रेट करता है। पैराथायराइड ग्लैंड जो है ना ये भी एक एंडोक्राइन ग्लैंड है, याद रखना, ये भी एक एंडोक्राइन ग्लैंड है। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, टेस्टोस्टेरोन इज सिक्रेटेड बाय, शाबाश टेस्टोस्टेरोन को सिक्रेट कौन करता है, टेस्टीज, ओवरीज, पिट्यूटरी ग्लैंड या एड्रेनल ग्लैंड। शाबाश। तो क्वेश्चन नंबर चार का जो सही जवाब है वो है आपका part A, that is testes. क्या सिक्रेट करता है, टेस्टोस्टेरोन वो सिक्रेट करते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच देख लीजिए, goitre is caused due to deficiency of, goitre किस चीज से होता है, due to deficiency of FSH, LTH, LH, thyroxine, यानी कि किस हार्मोन की डिफिशियंसी से गोइटर डिजीज होते हैं। गोइटर क्या होता है, वो जो बाल शेप्ड मतलब एक स्वेलिंग होते हैं कहाँ पे, हमारे नेक में, बताइए। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का जो सही जवाब है वो आपका थायरॉक्सिन है ना, थायरॉक्सिन, थायरॉक्सिन हार्मोन कौन इसको सिक्रेट करता है, शाबाश, इसको कौन सिक्रेट करता है, थायराइड ग्लैंड है ना। थायराइड ग्लैंड भी क्या है, एक एंडोक्राइन ग्लैंड है, है ना। क्वेश्चन नंबर छह देख लीजिए, pituitary gland is controlled by, pituitary gland जिसको आप मास्टर ग्लैंड बोलते हो, इसको कंट्रोल कौन करता है, हाइपोथैलेमस, स्पाइनल कॉर्ड, सेरिब्रम या सेरिबेलम। शाबाश बताइए। क्वेश्चन नंबर छह का जो सही जवाब है वो है आपका पार्ट ए, हाइपोथैलेमस का सही जवाब है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सात देख लीजिए, which gland releases fight and flight hormone. शाबाश, फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन कौन सिक्रेट करता है, बताइए। शाबाश, थायराइड, एड्रेनल, थाइमस या पिट्यूटरी। शाबाश। सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट एक मैं आपको बता दूंगा, फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन जो है इसको हम बोलते हैं फ्राइट एंड फ्लाइट हार्मोन भी, ठीक है। Fright and flight, fright and flight hormone, fright, fright and flight, F R I G H, ठीक है। फाइट एंड फ्लाइट या फ्राइट एंड फ्लाइट हार्मोन जो है वो कौन सिक्रेट करता है, दो इसका जो क्वेश्चन नंबर सात का जो सही जवाब है वो है आपका एड्रेनल ग्लैंड। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट एड्रेनल ग्लैंड के बारे में, क्या आपको पता है एड्रेनल ग्लैंड को हम क्या बोलते हैं, दूसरा नाम इसका क्या है, सुप्रारीनल ग्लैंड। क्या है इसका दूसरा नेम, सुप्रारीनल ग्लैंड, है ना। सुप्रारीनल ग्लैंड हम किसको बोलते हैं, शाबाश, सुप्रारीनल ग्लैंड हम बोलते हैं एड्रेनल ग्लैंड को। कहां पे होता है adrenal gland, on the top of kidneys, है ना, on the top of kidneys, kidneys के ऊपर ये होता है कौन, एड्रेनल ग्लैंड। तो क्वेश्चन नंबर आठ, शाबाश, क्वेश्चन नंबर आठ देख लीजिए, endocrine gland present in our chest cavities, हमारे चेस्ट कैविटी में कौन सा एंडोक्राइन ग्लैंड होता है, बताइए। Pituitary gland, adrenal gland, parathyroid gland या थायराइड ग्लैंड। शाबाश, क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर।
वैसे तो इसमें वो वाला ऑप्शन है नहीं, तो अगर आप दोगे तो मुझे पता है अगर आप चारों ऑप्शन में से कोई ऑप्शन दोगे ना वो गलत होगा, क्योंकि इसमें ऑप्शन गलत हैं। इसका जो सही जवाब है ना, ये इसमें सारे ऑप्शन गलत हैं, इसका जो सही जवाब है ना वो थाइमस है। क्या है? थाइमस। थाइमस जो है ना, थाइमस हमारे चेस्ट कैविटी में है। थाइमस एक एंडोक्राइन ग्लैंड है, ये हमारे चेस्ट कैविटी में है। थाइमस जो है ना, ये कौन सा हार्मोन सिक्रेट करता है? थाइमोसिन, ठीक है। तो आप याद रखोगे हमारे चेस्ट कैविटी में कौन सा ग्लैंड होता है? थाइमस ग्लैंड, वो थाइमोसिन हार्मोन सिक्रेट करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ देख लीजिए, इसमें सारे ऑप्शंस गलत थे, याद रखना, ठीक है, इसमें सारे ऑप्शंस गलत थे। तो क्वेश्चन नंबर नौ देख लीजिए आप, Which hormone is released when there is excess of calcium in the blood? शाबाश, which hormone is released when there is excess of calcium in the blood? बताइए, शाबाश शाबाश। पैराथायराइड, कैल्सिटोनिन, एडीएच या टीएसएच? ये होता है एंटी डायूरेटिक हार्मोन, है ना। तो ये क्या होता है? थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। पैराथायराइड में कैल्सिटोनिन कौन सा सिक्रेट होता है जब हमारे ब्लड में एक्सेस ऑफ कैल्शियम होता है? तो इसका जो सही जवाब है क्वेश्चन नंबर नौ का जो सही जवाब है वो आपका कैल्सिटोनिन। क्या है शाबाश? वो है कैल्सिटोनिन, याद रखना। Calcitonin is secreted when there is excess of calcium in the blood. तो कैल्सिटोनिन को सिक्रेट कौन करता है? शाबाश, इसको सिक्रेट करता है पैराथायराइड हार्मोन, ठीक है। पैराथायराइड हार्मोन जो एक एंडोक्राइन ग्लैंड है ना, पैराथायराइड हार्मोन कैल्सिटोनिन को सीक्रेट करता है कब? When there is excess of calcium in the blood. और दूसरी बात यहाँ पे ये है कि पैराथायराइड ग्लैंड जो है ना, ये पैराथायराइड हार्मोन को भी सीक्रेट करता है। पैराथायराइड एक हार्मोन भी है, पैराथायराइड एक ग्लैंड भी है, लेकिन पैराथायराइड हार्मोन को कौन सीक्रेट करता है? पैराथायराइड ग्लैंड इसको ये सीक्रेट करता है, ठीक है। पैराथायराइड हार्मोन भी क्या है? एक एंडोक्राइन ग्लैंड है। तो क्वेश्चन नंबर दस देख लीजिए, which hormone stimulates spermatogenesis in seminiferous tubules, है ना, and Graafian follicle in ovary to secrete estrogen. यानी कि स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है ना, स्पर्मेटोजेनेसिस और एस्ट्रोजन को कौन रिलीज करवाता है? शाबाश, जल्दी बताइए, शाबाश। क्वेश्चन नंबर दस का आंसर बताइए, क्वेश्चन नंबर दस का आंसर एफएसएच, एडीएच, थाइमस या कैल्सिटोनिन? शाबाश बताइए। क्वेश्चन नंबर दस का जो सही जवाब है वो है आपका part A, FSH, that is follicle stimulating hormone, follicle stimulating hormone, ठीक है, याद रखना। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लीजिए आप, dash dash gland is situated below the larynx on both sides of respiratory tract in throat of human. वो कौन सा ग्लैंड है जो हमारे थ्रोट में है, हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के दोनों साइड्स में, हमारे थ्रोट में है? थाइमस, थाइमस मैंने अभी आपको बोला ये चेस्ट कैविटी में होता है, ये तो नहीं हो सकता, ठीक है। तो बताइए थायराइड, एड्रेनल या सेलिवरी? तो क्वेश्चन नंबर अलेवन का जो सही जवाब है वो आपका पार्ट बी, थायराइड, ठीक है। थायराइड जो है ना ये दोनों साइड्स पे होता है हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, यानी कि थायराइड ग्लैंड्स कितने होते हैं? ये दो होते हैं, ठीक है। तो ये भी एक एंडोक्राइन ग्लैंड है, क्या है? ये भी एक एंडोक्राइन ग्लैंड है। एक्चुअली एक ही होता है थायराइड ग्लैंड, लेकिन इसके दो पार्ट्स होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लीजिए, which of the following is known as emergency gland. इसमें से इनको हम इमरजेंसी, इसमें से इमरजेंसी ग्लैंड हम किसको बोलते हैं? शाबाश शाबाश, इमरजेंसी ग्लैंड हम किसको बोलते हैं?
Very good, adrenal, pineal, pituitary या थाइमस। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर, शाबाश शाबाश। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो सही जवाब है वो वो है आपका पार्ट ए, एड्रेनल ग्लैंड, ठीक है। अभी मैंने आपको बोला ना कि फाइट एंड फ्लाइट या फ्राइट एंड फ्लाइट हार्मोन हम किसको बोलते हैं? एड्रेनल ग्लैंड को। याद रखना एड्रेनल ग्लैंड जो है ना, it's known as emergency gland. किसको हम इमरजेंसी ग्लैंड बोलते हैं? शाबाश, एड्रेनल ग्लैंड को। कहाँ पे होता है? किडनीज में होता है। तो एक बात और आप याद रखना, देख लीजिए, तो एड्रेनल ग्लैंड किस वक्त सिक्रेट होता है? जिस वक्त आपके दिल में कोई फियर होता है, कोई एक्साइटमेंट होती है, जब लड़ाई होती है, या जब आपके पीछे कोई भाग रहा है फिर आप दौड़ रहे हो ना, तो उस वक्त भी कौन सा होता है? शाबाश, एड्रेनल हार्मोन जो है ये सिक्रेट होता है, ठीक है, ठीक है ना। याद रखना एड्रेनल ग्लैंड जो होता है ये किडनीज में होता है, इसको इमरजेंसी ग्लैंड भी हम बोलते हैं, ठीक है। तो question number thirteen, which among the following acts as both endocrine as well as exocrine gland? शाबाश, थाइमस, पिट्यूटरी, पाइनियल, पेनक्रियास। ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाए हैं। बताइए क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो सही जवाब है वो है आपका पार्ट डी, पेनक्रियास। पेनक्रियास एक ऐसा ग्लैंड है जो एंडोक्राइन भी है, एक्सोक्राइन भी है, लेकिन अगर देखा जाए ये सबसे ज़्यादा जो है ना 99% ये एक्सोक्राइन है। क्या है? 99% ये एक्सोक्राइन है और एक ही परसेंट ये एंडोक्राइन है, ठीक है। एक परसेंट ये एंडोक्राइन है, बाकी ये ज़्यादातर क्या है? एक्सोक्राइन है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लीजिए, which is known as clockwork gland. Clockwork gland हम किसको बोलते हैं? शाबाश, clockwork gland, pineal gland, pancreas, thyroid या salivary gland. Question number fourteen का जो सही जवाब है वो है आपका part A, that is pineal gland, ठीक है। पाइनियल ग्लैंड कहाँ पे होता है? ये भी ब्रेन में ही होता है, ठीक है। ये कौन सा हार्मोन सिक्रेट करता है? मेलाटोनिन। मेलाटोनिन हार्मोन कौन सिक्रेट करता है? पाइनियल ग्लैंड कहाँ पे होता है? ब्रेन में होता है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की अगर हम बात करेंगे, which of the following is called as pace setter of endocrine system? शाबाश, pace setter of endocrine system हम किसको बोलते हैं, किस हार्मोन को? पिट्यूटरी, पेनक्रियास, पाइनियल या थायराइड। तो question number fourteen, sorry question number fifteen का जो सही जवाब है वो है आपका थायराइड ग्लैंड। अभी मैंने आपको बोला ये क्या होता है, ये भी एक एंडोक्राइन ग्लैंड है, हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के बहुत साइड्स में होता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की अगर हम बात करेंगे, देख लीजिए, Dental formula of adult human being is, dental formula of adult human being is two one two zero, two one two two, two one four six, two one two three, that's incisor, canine, premolar, molar, है ना। तो बताइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो सही जवाब है वो क्या है? मैं यहाँ पे एडल्ट की बात कर रहा हूँ, शाबाश। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो सही जवाब है वो है आपका part D, that is two one two three, ठीक है, इंसर, कैनाइन, प्रीमोलर, मोलर, ठीक है। तो अब देख लीजिए टू वन टू जीरो जो है ना ये चाइल्ड में होता है, ठीक है, चाइल्ड में याद रखना, चाइल्ड का डेंटल फार्मूला two one two zero, two one two three किसका है? शाबाश, एडल्ट ह्यूमन बींग्स का। तो क्वेश्चन नंबर Seventeen, largest endocrine gland of human body is, largest endocrine gland pancreas, thymus, thyroid या पेनक्रियाज। सॉरी, यहाँ पे पेनक्रियाज दो बार लिखा गया है। बताइए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का सही जवाब क्या है? इसका मतलब है तीन ही ऑप्शन है आपके पास। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का जो सही जवाब है वो आपका part C, thyroid gland is the largest endocrine gland of human body. ठीक है, तो largest organ of human body is, largest organ, organ की यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है, largest organ of human body is liver, skin, femur या बुटाक। बताइए, शाबाश। क्वेश्चन नंबर एटीन का जो सही जवाब है वो है आपका part B, skin, it is the largest organ of human body. तो अब अगर आपसे ये पूछा जाएगा ना कि which is the largest internal organ, है ना, अगर आपसे पूछा जाए-, जाएगा ना कि which is the largest internal organ of human body, तो वह है लिवर। ठीक है, लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन, ठीक है, लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन है आपका ह्यूमन बॉडी का कौन? लिवर। तो maximum regeneration power is in, maximum regeneration power किस में होता है? लिवर में, नर्व सेल में, पेनक्रियाज में या स्किन में? शाबाश। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का जो सही जवाब है वो है पार्ट ए, ठीक है, लिवर। लिवर में होती है मैक्सिमम रिजनरेशन पावर। अब अगर आपसे पूछा जाएगा मिनिमम रिजनरेशन पावर किसमें, minimum regeneration power, minimum regeneration power जो है ना वो आपकी नर्व सेल में होती है। ठीक है, एक्चुअली ब्रेन सेल्स जो है ना, ब्रेन सेल्स, ब्रेन सेल्स में जो नर्व्स होती है ना, ब्रेन सेल्स जो है वहाँ पे सबसे कम रिजनरेशन पावर होती है। ठीक है, सबसे ज़्यादा कहाँ पे होती है? लिवर में होती है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख लीजिए, BCG is given to protect against, BCG is given to protect against which disease? Measles, typhoid, polio या टीबी। टीबी यानी कि ट्यूबरक्लोसिस है ना, टीबी का मतलब क्या होता है? ट्यूबरक्लोसिस। बताइए, बैसिलस कैलमेट, बीसीजी का, अ, मतलब क्या है? बैसिलस कैलमेट गोरिन है ना, बैसिलस कैलमेट गौरीन। एक्चुअली कैलमेट और गैवरिन ने ही क्या किया था, डिस्कवर किया था बीसीजी वैक्सीन। बताइए, तो इसका जो सही जवाब है वो है TB, that is typhoid, sorry, tuberculosis के लिए बीसीजी वैक्सीन दिया जाता है। जब न्यू बार्न बेबी जो होता है ना, न्यू बार्न बेबी, तो उसको जो सबसे पहला जो वैक्सीन किया जाता है ना वो बीसीजी वैक्सीन ही दिया जाता है, तो प्रोटेक्ट, अ, अगेंस्ट टीबी डिजीज। ठीक है, तो question number twenty one, which of the following is not a viral disease? इनमें से वायरल डिजीज कौन सा नहीं है? Hepatitis, ringworm, dengue fever, polio. Viral disease इनमें से कौन सी नहीं है? यानी कि तीन जो डिजीज हैं वो वायरल डिजीज हैं, एक वायरल डिजीज नहीं है, वो दूर से दिखाई देती है। शाबाश, है ना, कुछ शायद पहले उसका आ रहे हैं, है ना। <laughs> रिंग वर्म डिजीज जो है ना, ये एक फंगल डिजीज है, है ना, ये एक फंगल डिजीज है, तो ये नहीं है। बाकी हेपाटाइटिस, डेंगू फीवर, पोलियो जो है ये तो वायरल डिजीज है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देख लीजिए, ELISA test is used to detect, शाबाश, दैट इज याद है ना आपको, एंजाइम, एक सेकंड एक सेकंड, ELISA का मतलब क्या है? ELISA that is enzyme linked immuno immuno immunosorbent assay, है ना, ये इसकी फुल फॉर्म है। किसकी? एलाइसा की। बताइए ELISA test is used to detect which disease? Genital herpes, AIDS, influenza या टाइफाइड। क्वेश्चन नंबर 22 का जो सही जवाब है वो है आपका पार्ट ये एड्स, ठीक है ना। एड्स किससे होता है? एच आई वी वायरस से, है ना। तो क्वेश्चन नंबर 23 देख लीजिए, विटामिन ई केमिकल नेम, यानी कि विटामिन ई का केमिकल नेम क्या है? कैल्सिफेरॉल, फाइलोक्विनिन, एस्कॉर्बिक एसिड या टोकोफेरॉल। क्वेश्चन नंबर 23, शाबाश। क्वेश्चन नंबर 23 का जो सही जवाब है वो है आपका पार्ट, शाबाश, पार्ट डी, ठीक है। तो पार्ट डी जो है टोकोफेरॉल किसका केमिकल नेम किसका है? विटामिन ई का। कैल्सिफेरॉल किसका है? विटामिन डी का। एस्कॉर्बिक एसिड किसका है? विटामिन सी का। तो दूसरा कौन है? फाइलोक्विनिन। फाइलोक्विनिन किसका है? विटामिन के का, है ना। तो अब deficiency of which vitamin causes less fertility, शाबाश, किस विटामिन से लेस फर्टिलिटी हो सकती है अगर उसकी डिफिशियंसी होगी हमारी बॉडी में, शाबाश। क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर, शाबाश शाबाश, very good. Question number 24 का जो सही जवाब है वो है आपका पार्ट, शाबाश, पार्ट ये बी, ठीक है, टोकोफेरॉल। क्यों? क्योंकि टोकोफेरॉल किसको बोलते हैं? विटामिन ई को बोलते हैं, क्योंकि विटामिन ई से ही हो सकती है लेस फर्टिलिटी, यानी कि it causes reproductive problems in human beings, ठीक है, अगर इसकी डिफिशियंसी होगी। तो क्वेश्चन नंबर 25 लास्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following acts as a side, sorry as a site for gaseous exchange, ठीक है, यानी कि गैशियस एक्सचेंज कहाँ पे होते हैं? ब्रोंकाई में, ट्रैकिया में, एल्वियोलाई में या फैरिक्स में? शाबाश, बताइए कहाँ पे होता है। क्वेश्चन नंबर 25 का जो सही जवाब है वो है आपका एल्वियोलाई, ठीक है, एल्वियोलाई में ही होता है एक्सचेंज ऑफ गैसेस, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड और जो ऑक्सीजन है वो कहाँ पे होते हैं, उनका एक्सचेंज वो होता है हमारे एल्वियोलाई में। तो अब बताइए कितने क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट किए? अटेम्प्ट तो आपने 25 किए, तो अपना स्कोर बताइए। जिसने 25 में से 20 किए ना, जिसने 25 में से 20 क्वेश्चंस ठीक किए उसका स्कोर बहुत अच्छा है, ठीक है। जिसने मतलब 19 18 किए ना, उसको मतलब मैं कह सकता हूँ कि आपको रिवाइज करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। जिसने 25 में से 20 किए उसका स्कोर बिल्कुल ठीक है। बताइए अपना स्कोर, शाबाश, जल्दी करो, शाबाश शाबाश। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।